स्वागत है आपका हमारे चैनल में एस कॉंसक्शन एंड टेग आई होप आप सब रोग अच्छे होंगे आज मैं जो नक्षा लेकर आया हूँ वह हमारा 30 फिट बाई 60 फिट का प्लान यानि के 30 फिट इसका फ्रेंट है और 60 फिट इसकी लंबाई है इस पूरे प्लान के अंदर हमने तीन बैड रूम दी है आपका लेविंग एरिया डाइनिंग एरिया है गैस्ट्रूम है आपका किचिन है लोन एरिया है आपकी कार पार्किंग हमने इसके अंदर दी है आपका ओपिन स्पेस है और आपकी यहां से हमने स्टेर्स के पास से एक तोटल कॉलम जो हमने इसके अंदर दिये हैं वह 20 कॉलम्स हमने पुरे प्लान के अंदर प्रोवाइट किये हैं प्रोवाइट किया है वह 9-inch by 12-inch का है यह पुरा प्लोट साइस जो है यह 18-0 square feet का है अगर गज में बात करें तो यह 200 गज का प्लोट है इसका जो फेस डायरेक्शन है वह इस्ट में हमने दिया है इसका अब इसकी वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊँगा कि इसकी एक मंजिल बनाने का ख़चा कितना आएगा कितने पैसे आपके लग जाएंगे तो पहले मैं डायमेंशन की बात करता हूं तो स्टाट करते है इसकी कार पार्किंग से यह आप देख रहे हो यह है इसकी कार पार्किंग कार पार्किंग का जो डायमेंशन हमने दिया है वह हमारा सिक्स्टीन फीट फॉर इंच बाय तैन फीट का यहां से लेकर यहां तक हमारा सिक्स्टीन फीट फॉर इंच है और यहां से लेकर यहा वह जाए गया है इसी तरह से यहां पर हमने लॉण एड्या प्रोड किया है आप देख सकते हूं यहां पर यहां पर यहां हो जाए है इसकी टाइमेंशन है ने हमारी वहां फोर फीट भाई एक टीने टीन एक चीज़ मिलानी थे तो सब्सक्ताइब घ्ली मोर्स काफिए टीन टीन एक टेंग तो ऺ्री पेजय करें से बात करता है तो आप सब्सक्राइब कर नकिदे तो यहांसा में से थोड़ा बड़ा दिया है तो हमारा पूरा लिविंग एरिया यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक हमारा पूरा लिविंग एरिया है इसकी जो डाइमेशन हमने प्रोवाइट किया हुआ हमारी 11 तो यहां पर हमारी टैनी की बराबर में यहां पर हमने किछन प्रोवाइट किया है आप देख सकते हो यहां पर हमने किछन दिया है ऐसे हमारे किछिन हैях है उसकिर दािमिशन हमने दिया है 11-7-5-7-5-7-7-7-7- रहेगा तो यहमारे किछिन भीडियों कि हमें भी उलब की यहां डाई businessman कि तो कौन हैं ultime हम बाता है इसी के बारभर में ए अठरे कीव डॉरियां दिया है यहां से हमने लोन में से एक डूर दिया अपने गैस्ट जो हमारे मैमान होंगे वह यहां से आके हमारे इस ड्वैंग रूम में आ सकते हैं तो दाइमेशन की बात करते हैं इसकी तो यह है हमारी 11 feet 7 inch by 10 feet की यहां यहां से लेकर यहां तक हमारे 10 feet रहेगा तो यहां पर हमारा sofa set आजाएगा इसकी विंड़ो हमने यहां पर प्रोवाइट किया है फोर फीट वाइट विंड़ो हमने यहां पर दी है इस ड्राइंग रूम की ठीक है फिर हम चलते हैं अपने living area सीधे आप यहां पर देख रहे हैं यहां पर हमने common toilet bathroom प्रोवाइट किया ह तो हमारा common toilet bathroom है इसकी डाइमेंशन है यह हमारी 7 feet by 4 feet कि यहां से लेकर यहां तक हमारा 7 feet रहेगा और यहां से लेकर यहां तक हमारा 4 feet रहेगा इसका ventilation हमने यहां पर दिया है जो हमारे OTS से connect है तो इसकी जो भी गया होगी वहां इस ventilation की थूरू पास आउट हो जाएगी यहां से लेकर यहां तक हमारा 4 feet 4 inch है तक हमारा OTS हो जाएगा फिर हम चलता है अपने stairs की तरफ तो आप यहां पर देख रहे हो यह हमारी stairs रही स्टीर्स है स्टीर्स है इस चर्स जो हमने बनाई है वह हमारी seven feet wide space में रहे एं स्टीर्स बनाई है यहां से हम सीधे अपने यहां से हम इस ऑनदर एंट्री दिए और दो जगाथ से एंसके अपने डायरी में आजाएंगे लेकर दो जगाथ संप्र है अंधर आ को और राट्री थ्री फीट फीड वाइट विंडू मैं इस्टे रसकी नीचे प्रोवाइट किये ओडिकल चाहो तो यहाँ पर इस्टेर्इट की नीचे इस प्रोवाइट है, यह उस्टीर फचे स्सास left 시स रख सकते हो 3 feet 6 inch wide गैली हमने यहां पर प्रोवाइट किया है अब बात करते हैं फर्स बैडरूम की तो बैडरूम की जो डाइमेंशन है वो है हमारी 14 feet 9 inch by 11 feet 4 inch की यहां से लेकर यहां तक हमारा 14 feet 9 inch रहेगा और यहां से लेकर यहां तक हमारा 11 feet 4 inch रहेगा यहां बैडरूम प्रोवाइट किने त Freak। रहेगा double window वाव पर ऩ। अपार कोला थंग है तो यह आ हमने विंडो प्रोवाइट की है अब सलते ह। आएं अपने leaderathan की तरफ यहांई कि इसकी डाइमेंशन हमने प्रोवाइट किया है, इसकी डाइमेंशन है 15 feet by 15 feet 2 inch यहां से लेकर यहां तक यह 15 feet 2 inch यहां तक यहां पर हमारा बैड आ जाएगा, यहां वाड रोब हो जागा, यहां तीवी आ जाएगा, इसी बैटरूम के अंदर आप अपना पढ़ने की टेबल भ चाहिए यहां पर आप एक डूरो देख रहे हो कि हम ने पर कि आप यहां पर एक डॉर देख रहे हो psychiat। आं रहे हैंतर अप्रीट運ियो इसी दासरा है कि आप देख रहे हैं आप लिए हमारा टीसारा App रेड्रूम सेख रहे हैं यहां से लेकर यहां तक हमारा 13 feet 4 inch रहेगा तो यहां बैड रूम हो जाएगा इस बैड रूम की विंडो एक हमने यहां पर दिये जो ओपिन स्पेस में लगी ओपिन स्पेस से कनेक्ट है फोर फीड वाइड विंडो ने यहां पर प्रोवाइड किये इसी तरह से यहां बैड रूम की विंडो हमने यहां पर प्रोवाइड विंडो इस बैड रूम की एक और विंडो हमने यहां पर दिये 2 feet 6 inch की विंडो हमने यहां पर प्रोवाइड किये अब बात करते हैं इसकी इस्पेस की तो यह जो इस्पेस है यह मैंने बिल्कुल ओपिन रखा है और यहां पर बिल्कुल सेपरेट ट्वालेट बातरूम है यहां से डोर दी है तो यहां अपने यहां पर ट्वालेट बातरूम में से भी डोर दी है तो आप इस इन बातरूम ट अब यह पूरा open area है तो इसकी dimension की बात करते हैं यह 9ft by 7ft 8 inch का यहां से लेकर यहां तक यह नाइन फीट रहेगा और यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर 7ft 8 inch रहेगा यह इस पेस इसलिए है क्योंकि अगर आप अपने बैडरूम में cooler लगाना चाहते है तो यहां पर आपका cooler आजाएगा easily और यहां पर भी आपका cooler आजाएगा ठीक है अब बात करते हैं इसकी toilet bathroom की तो बिल्कुल separate दी है इसकी toilet bathroom हमने इसकी toilet bathroom की dimension है वह रहे के 4 feet 4 inch by 5 feet की यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक हमारा 4 feet 4 inch हो जाएगा और यहां से लेकर यहां तक हमारा 5 feet हो जाएगा आप चाहो तो इसमें इसके बीच में open space छोड़ सकते हो मतलब यहां पर बिल्कुल सेंटर में आप 3 feet by 3 feet का यहां पर इस्पेस्स छोड़ सकते हो बिल्कुल आपको यहां पर लेंटर आजाएगा और जो बाकी का इस्पीस बचेगा उसको आप यूज में रख सकते हो तो यह था हमारा 30 feet by 60 feet का प्लान तो आशा करते हैं आपको ये पसंद आया होगा चलिए अब मैं आपको वीडियो की लास्ट मैंने जो का इस्टार्टिंग कहा था कि एक मंज़िल बनाने में कितना घर्च आएगा आपके जो एक मंज़िल बनाने में खर्च आएगा वह आएगा 19 लैक खर्च आएगा एक मंज़िल बनाने में तो यह थी हमारी 30-50 का प्लान अशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे कमेंट करके जरूर बता हैं और हमाई वीडियो को लाइक जरू करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर झाल